जै स्री कृष्णा आये सुनते हैं सुकसागर के चौथे असकंद का अध्याई 9, 10 एवं 11 ध्रू के बन में चले जाने के पस्चाथ उनके पुत्र उतकल ने राज सिंगासन को अश्विकार कर दिया इस पर कूल के बुजुर्गों ने तथा मंत्रियों ने उनके छोटे भाई भ्रमी पुत्र वत्सर को राज सिंगासन सौपा वत्सर की पत्नी स्वविर्थी ने पुस्पाड तिग्म केतु इस उर्जा वसू और जै नामक छपुत्रों को जन्म दिया पुस्पाड के प्रभा और दोसा नाम की दो पत्निया थे प्रभा ने प्रातह, मध्य दिन और शायम नामक तीन पुत्रों को जन्म दिया दोसा ने प्रमोज, निसी और वियुष्ट नामक तीन पुत्रों को जन्म दिया बियुष्ट की पतनी पुसकरडी ने सर्वतेजा नामक पुत्र को जन्म दिया, सर्वतेजा की पतनी आकूती ने चछु नामक पुत्र को जन्म दिया, जो चाछुस मनुवंतर में मनु हुआ, चछु मनु की पतनी नडवलाने पुरु, कुच, तृत, धुम, सत्यमान, रितु, ब्रत, अग्निष्टोग, अतिरात्र, प्रद्युम्न, सीवी और उल्मुक नामक बारह पुत्रो को जन्म दिया, उल्मुक की पतनी पुष्करडी ने अंग, सुमना, ख्याती, क्रतु, अंगीरा और गया नामक छपुत्रो को जन्म दिया, अंग की इस्त्री सुनीथा ने क्रूर कर्मा बेन को जन्म दिया, बेन की दुष्टता से उद्धिग्न होकर राजर सी अंग नगर छोड़कर बन में चले गए, कुछ समय पस्चाद बेन की मृत्यू हो गई, बेन की मृत्यू के पस्चाद कोई राजा न रहा, लुटेरों ने कोई राजा न होने के कारण, प्रजा को कष्ट देना प्रारंभ कर दिया, यह देखकर मंत्रियों ने बेन की दाहिनी भुजा का मन्थन किया जिससे भगवान विश्रू के अंसावतार प्रिथु प्रकठ हुए दस्वा अध्याय प्रारम श्री मैत्रे जी ने बताया कि राजा अंग के बन में चले जाने से प्रिथ्वी की रच्छा करने वाला कोई न रहा मंत्रियों की सहमती न होने पर भी बेन को राजा बनाया गया बेन ने धिधोरा पिटवा कर सारे धर्मकन बन करवा दिये उसने घोषडा करवा दी की कोई यग्य हमन दान न करे मुनियों ने राजा बेन को समझाया कि राज्य में द्वीज यग्यों का अनुष्ठान करेंगे तभी पूजा से प्रसंध होकर भगवान के अंस देवता आपको फल प्रदान करेंगे आपको यग्यादी धर्मानुष्ठान बंद करवा कर देवताओं का तिरसकार नहीं करना चाहिए राजा बेन ने उत्तर दिया कि राजा सर्वदेयमय होता है और देवता उसके अंस मात्र हैं इसलिए द्विजों तुम मतसरता छोड़कर अपने कारियों द्वारा मेरा ही पूजन करो मुझे ही बली समरपड करो मेरे यतरिक कोई भी अग्र पूजा का अधिकारी नहीं हो सकता इस तरह के बेन के अत्याचारों से दुखी होकर कुछ लोगों ने मिलकर उसके जीवन का अंत कर दिया उन्होंने सोचा कि यह जीवीत रहेगा तो संसार को अवस्य भस्म कर डालेगा बेन की माता सुनी था मंत्र आधिकेबर से अपने मृत पुत्र की रच्छा करने लगे बेन की मृत हो जाने से चोर दाकू लुटेरों की संख्या बढ़ती चली गए राजे में असांती फैल गए प्रजाजन कहने लगे की राजर्सी का बंस नष्ट नहीं होना चाहिए इस कारण रिसियों ने मृत राजा बेन की जांग को बड़े जोर से मथा उसमें से एक बावना पुरुस प्रकठ हुआ वह कौवे के समान काला था और भुजाएं बहुत छोटी थी उसके जबडे बहुत बड़े थे वह बोला मैं क्या करूँ रिसियों ने कहा निसाद बैठ जाओ इससे वह निसाद कहलाया जन्म लेते ही उस निसाद ने राजा बेन के पापो को अपने उपर ले लिया उसके बंसधर निसाद की लूट मार वह हिंसा से रत रहने लगे वे गाउं वन नगरों में टिक कर नहीं रहते थे वे बन और पहाडों में रहने लगे इग्यारहमा अध्याय प्रारम्ध पुत्र बिहीन राजा बेन की भुजाओं का मन्थन ब्राम्धों ने किया मन्थन करने से एक इस्त्री पुरुष का जोडा प्रकट हुआ भगवान विश्डू विश्डू पालिनी कला से प्रकट हुए उस पुरुष का नाम प्रिथू रखा गया भगवान की सेवा में नित्य रहने वाली सहचरी श्री लच्मी के रूप में अर्ची प्रकट हुए ब्रम्हाजी देवताओं और देवेश्वरों के साथ वहां पधारे उन्होंने प्रिथू के दाहिने हाथ में भगवान विश्डू की हस्त रेखाएं और उनके चड़ों में कमल का चिन्ध देखा प्रिथू के हाथ में चक्र का चिन्ध देखकर प्रिथू को स्रीहरी का अंस समझा सबने मिलकर प्रिथू का राजया विशेक किया कुबेर ने अपना स्वड का सिंघासन प्रदान किया वरुणने स्वेच्छत्र वायूने दोचवर धर्मने किर्ती मैमाला इंद्रने मुकूट यमने दमन करने वाला डंड सर्श्वतीने हाद ब्रह्माने कवच विश्रु भग्माने सुदर्शन चक्र रूद्रने दस चक्रदार तलवार लच्मीजीने अविचन संपत्ती त्वष्टाने सुन्दर रत चंद्रमाने अम्रित्मै अस्व अम्बिका देवी ने ढाल प्रित्वी ने अभिश्ट अस्थान तक पहुचाने वाली पादुकाएं सुर्य ने बार अग्नी ने बक्रों और गायों के सिंगों का धनूस सिद्म गंध्रवादी ने नाचने गाने बजाने वाली और अंतरध्यान हो जाने वाली सक्तियां समुन्द्र ने संखादी सभी ने कुछ न कुछ भेट में दिया राजा प्रिथु ने कहा कि आप लोगों को मेरी इस्तूती नहीं करनी चाहिए क्योंकि आप लोग किन गुड़ों को लेकर मेरी इस्तूती करेंगे